नमस्कार, मैं ज्योति Samridh Jharkhand से अपने चुनावी एक्सप्रेस खास कार्यक्रम में पहुँच चुकी हूँ राजधनवार विधानसभा, जहाँ मैं अभी बात करने वाली हूँ निर्दलीय प्रत्याशी अनूप सौंथालिया जी से। आपको सबसे पहले तो बधाई कि आप निर्दलीय खड़े हो रहे हैं। आ, हम जानना चाहते हैं कि आपका राजधनवार के लिए रोड मैप क्या है?
मैं सबसे पहले धन्यवाद देता हूँ आप सभी को। और रोड मैप अभी जो है मेरा मेन रोड मैप है स्वास्थ्य, शिक्षा, बिजली, पानी। ये चार मेन समस्या है जो कि और उसमें ये चारों में से सबसे ज़्यादा मेन फोकस जो मेरा रहेगा वो स्वास्थ्य और शिक्षा पे रहेगा, क्योंकि वो मैं काफ़ी नज़दीक से देख रहा हूँ कि कितनी यहाँ की जनता तकलीफ़ में है। उसके लिए मैं मेरे स्वास्थ्य के लिए बहुत फोकस रहेगा मेरा।
स्वास्थ्य पे जब आ रहे हैं आप, रोड मैप सारा कुछ बता रहे हैं ये सब, तो क्या आपने अपने इन मुद्दों को लेके संघर्ष किया है?
हाँ, मैंने संघर्ष किया है। विगत बीस वर्षों से मैंने कोशिश की है। आप उसे संघर्ष मानिए या मेरी इच्छा शक्ति मानिए या मेरी आ, मेरे नेचर की चीज़ मानिए, मैंने बीस साल में कुछ करने की कोशिश की है। ज़्यादा तो मैंने नहीं किया, लेकिन बीस साल में मैंने स्वास्थ्य के क्षेत्र में कुछ करने की कोशिश की है।
आप निर्दलीय लड़ रहे हैं चुनाव, आपने किसी राजनीतिक पार्टी से टिकट लेना नहीं चाहा या फिर कोई और वजह रही?
देखिए, वजह साफ़ है कि लोगों की राय थी यहाँ पर। एक तो देखिए, हम शुरू से सामाजिक कार्यकर्ता या एक सबसे एक रिलेशन अच्छा रहा है, तो चुनाव के मूड में हम कभी नहीं रहे हैं। लेकिन यहाँ के लोगों का प्यार, धनवार की विधानसभा की जनता, जिसमें तीसरी गाँवा, धनवार तीन प्रखंड आते हैं, वहाँ की जनता का प्यार का प्यार को देखते हुए निर्णय मैंने लिया है। और रह गई बात, देखिए पार्टी अपनी जगह है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, सभी पार्टी का हम सम्मान करते हैं। लेकिन क्या होता है ना, देखिए जब चुनाव अगर आप लड़ते हैं ना, तो चुनाव एक व्यक्तिगत भी होता है कि आप क्या काम करते हैं, नहीं करते हैं। अगर धनवार की जनता, धनवार की पूरी विधानसभा की जनता अगर चुनाव लड़ा रही है तो इसके पीछे ज़रूर कुछ ना कुछ कारण होगा।
बाबूलाल जी से राजनीतिक टकराव कैसा रहेगा?
देखिए, किसी से किन्हीं से राजनीतिक टकराव नहीं है। मेरे लिए सभी सभी के प्रति सम्मान है, चाहे वो बाबूलाल जी रहें, चाहे कोई माने सभी रहें, उनका सभी को, सभी का मेरे प्रति, सबको सबको मेरा सम्मान है। मेरी किन्हीं से लड़ाई नहीं है, मेरी अपने आप से लड़ाई है।
चैम्बर के आप मेंबर हैं और चैम्बर अभी अपने सरकार से नरुष्ट चल रही है और लगभग सारे विधानसभा में वो अपना निर्दलीय प्रत्याशी खड़ा कर रही है, क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, झारखंड चैम्बर ऑफ कॉमर्स से मैं, मैं काफ़ी नज़दीकी से जुड़ा हूँ और काफ़ी सालों से जुड़ा हुआ हूँ और काफ़ी एक्टिव रहता हूँ। जहाँ तक होता है मैं प्रयास करता हूँ कि हर जगह अवेलेबल रहूँ जब भी होता है।
अब रह गई बात की टकराव की बात, देखिए मैं इसके लिए अधिकृत नहीं हूँ, इसके लिए वो उन वहाँ के अध्यक्ष और सचिव जी ही बता सकते हैं कि क्या बात है। वो अधिकृत मैं नहीं हूँ, इसीलिए इस पर बयान नहीं दे सकता हूँ मैं।
नहीं मतलब वो उन्होंने जो किया, अभी वो निर्दलीय आ रहे हैं, सरकार के खिलाफ आ रहे हैं, अभी खड़े हो रहे हैं, जिन मुद्दों को लेके खड़े हो रहे हैं, उनको क्या आपको नहीं लगता कि वो बहुत देर हो गई?
नहीं देखिए क्या ना, क्या वजह हुई नहीं वजह हुई, मैं इधर व्यस्त रह गया तो मेरी अध्यक्ष महोदय से कुणाल जी से बात नहीं हुई है। बात हुई लेकिन इस मुद्दे पे मैं नहीं बात कर सका। तो जैसे मैं नामांकन करूँगा उसके बाद मैं उनसे मिल करके विस्तृत बात करके फिर जानकारी दूँगा।
आप अपने संघर्ष के बारे में संक्षेप में बताइए।
देखिए जहाँ तक संघर्ष की बात है, हम लोग काफ़ी धनवार से हम लोग काफ़ी माने 150 साल से हम लोग जुड़े हुए हैं। हमारे दादाजी का जन्म यहीं पर हुआ था। तो मेरे क्या है कि शुरू से ही हम लोग के परिवार का एक क्या है ना, यहाँ पे कोई भी मतलब हर लोगों से एक प्यार रहा है, कभी भी कोई जाति पाति से जात पात से मतलब नहीं रहा। एक शुरू से एक सेवा की भावना रही है। दादाजी भी काफ़ी सामाजिक विचार के थे, पिताजी भी सामाजिक विचार के हैं। वो अभी यहाँ नहीं वृंदावन में रहते हैं उन लोग, माँ पिताजी मेरे वृंदावन में रहते हैं। एक उनको वहीं पर अच्छा लगता है, काफ़ी वो वहाँ पे धार्मिक अपनी ये कर रहे हैं, वो धार्मिक की तरफ गए हुए हैं। तो एक शुरू से हम लोग का सरोकार रहा। और रह गई मेरी संघर्ष की बात, तो हम लोगों ने संघर्ष पूरे परिवार ने किया है। संघर्ष करके धीरे धीरे सबसे पिताजी के पिताजी ने काफ़ी संघर्ष किया है, उतना मैंने नहीं किया। भाई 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 साहब लोगों ने मेहनत मेहनत किया, सब कुछ किया। मैंने भी काफ़ी संघर्ष करके धीरे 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 करके बढ़ा है। लेकिन एक चीज़ हम लोग की अच्छी चीज़ रही, चाहे जो रहा, कि धनवार विधानसभा की जनता का प्यार ये के लिए मैं ऋणी हूँ, ये कभी मैं भूल नहीं सकता हूँ।
शिक्षा, स्वास्थ्य, पानी, सड़क, इन मुद्दों के साथ अनूप सौंथालिया जी निर्दलीय चुनाव में खड़े हो रहे हैं और इनको विश्वास है कि जनता इनको वोट देगी और इनको जीत हासिल होगी। धन्यवाद।